Hello and welcome everyone to Jhalak, a series of weekly current affairs by Disha Publication. मैं हूं पायल और आज झलक में हम जानेंगे पिछले हफ्ते की महत्वपूर्ण खबरों के बारे में, जो कि है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट और आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी। तो चलिए बिना वक्त जाया किए शुरू करते हैं।
fifteen point winter action plan. Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने एयर पॉल्यूशन से निपटने के लिए fifteen point winter action plan यानी पंद्रह सूत्री शीतकालीन कार्य योजना का अनावरण किया, अनवील किया उसको। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। ये पहल दिल्ली में स्वच्छ हवा की अत्यधिक आवश्यकता की प्रतिक्रिया है, जिसमें एयर क्वालिटी मैट्रिक्स में सुधार देखा गया है, जिसमें पी एम दो दशमलव पाँच और पी एम दस के स्तर में भी कमी शामिल है। केजरीवाल ने पी एम दो दशमलव पाँच के स्तर में दो हज़ार चौदह के एक सौ उनचास घटकर वर्तमान में एक सौ तीन पर प्रकाश डाला है। इन मामलों में जो अब जो एक सौ उनचास से लेकर एक सौ तीन पर आ गए हैं उनको हाईलाइट किया है, जो कि एक महत्वपूर्ण सुधार को दर्शाता है। दिल्ली सरकार ने सात हज़ार सरकारी संचालित बसों के मौजूदा बेड़े को बढ़ाने के लिए आठ सौ इलेक्ट्रिक बसें शुरू करने की योजना बनाई है। मुख्यमंत्री ने दिल्ली में पेड़ों की संख्या में तेईस प्रतिशत की उल्लेखनीय वृद्धि का उल्लेख किया, जिससे ये भारत में सबसे हाईएस्ट ग्रीन कवर वाला शहर बन गया है। स्वच्छता ही सेवा कैंपेन। प्रधानमंत्री द्वारा पंद्रह सितंबर को शुरू किया गया स्वच्छता ही सेवा अभियान महात्मा गांधी की जयंती की पूर्व संध्या पर संपन्न हुआ। तो जानते हैं इसके बारे में। राष्ट्रव्यापी पहल, जिसे स्वच्छता ही सेवा अभियान के रूप में भी जाना जाता है, इसका नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया और इसमें पूरे भारत के नागरिकों की व्यापक भागीदारी हुई। मेगा स्वच्छता अभियान के समापन के अगले दिन भारत ने दो अक्टूबर को स्वच्छ भारत दिवस मनाया, जो महात्मा गांधी की जयंती थी, जो स्वच्छता और स्वच्छता के कट्टर समर्थक थे। एस एच एस दो हज़ार तेईस की थीम कचरा मुक्त भारत थी, जिसमें दृश्य स्वच्छता और सफाई मित्रों के कल्याण पर विशेष ध्यान दिया गया था। ये ये विशेष दिन हमारे परिवेश में स्वच्छता बनाए रखने के महत्व को याद दिलाता है। नेशनल टर्मरिक बोर्ड। भारत की केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन को अधिसूचित किया है, जो देश में हल्दी और हल्दी उत्पादों के विकास और वृद्धि पर ध्यान केंद्रित करेगा। हल्दी की खेती प्रमुख रूप से तमिलनाडु, तेलंगाना राज्य, कर्नाटक, एम पी, ओडिशा, बंगाल और गुजरात में की जाती है। भारत दुनिया में हल्दी का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और एक्सपोर्टर है। आपको बता दें, भारत सबसे बड़ा उत्पादक है हल्दी का। ग्लोबल टर्मरिक मार्केट में इसकी बासठ प्रतिशत हिस्सेदारी है। दो हज़ार बाईस तेईस के दौरान बांग्लादेश, यू ए ई, अमेरिका और मलेशिया को डेढ़ लाख टन और दो सौ सात मिलियन डॉलर के उत्पाद निर्यात किए गए थे। बोर्ड की केंद्रित गतिविधियों से उम्मीद है कि दो हज़ार तीस तक हल्दी निर्यात एक अरब तक पहुंच जाएगा। नोबेल प्राइज ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। दो हज़ार तेईस में नोबेल पुरस्कार विजेता विविध क्षेत्रों और विषयों का प्रतिनिधित्व करते हैं, लेकिन वे सभी मानवता के लिए अपने असाधारण योगदान से एकजुट हैं।
आपको बता दें दो हज़ार तेईस नोबेल पुरस्कार की घोषणा दो अक्टूबर से नौ अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक हुई। The Nobel Prize in Physiology or Medicine was awarded to Katalin Kariko and Drew Weissman for their pioneering work on m R N A vaccines, which have played a pivotal role in the fight against COVID nineteen. उनकी खोजों में संक्रामक रोगों की रोकथाम और उपचार के तरीके में क्रांतिकारी बदलाव लाने की क्षमता है। The Nobel Prize in Physics was awarded to Pierre Agostini, Ferenc Krausz and Anne L. L'Huillier for experimental methods that generate attosecond pulses of light for the study of electron dynamics in matter. रसायन वैज्ञानिक में नोबेल पुरस्कार मोंगी जी बामवेडी, लुइस ई ब्रूस और एलेक्सी आई एकिमोव को क्वांटम डॉट्स की खोज और खोज के लिए प्रदान किया गया। साहित्य में नोबेल पुरस्कार नॉर्वेजियन लेखक जॉन फॉसे या जॉन ओलो फॉसे को उनके अभिनव नाटकों और गद्य के लिए प्रदान किया गया। नोबेल प्राइज विनर्स की लिस्ट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। Asian Game twenty twenty-three. The nineteenth Asian Games were held in Hangzhou, China from September twenty-three to October eighth, twenty twenty-three. Key points. आपको बता दें कुल पैंतालीस ओलंपिक खेलों और इकसठ विषयों में पैंतालीस देशों और क्षेत्रों के ग्यारह हजार से ज्यादा एथलीटों ने इसमें भाग लिया। एशियाई खेलों में भारत का प्रदर्शन हाल के हाल ही के सालों में लगातार बढ़ रहा है और हांगझू में दो हज़ार तेईस संस्करण कोई अपवाद नहीं था। भारतीय दल ने पच्चीस स्वर्ण यानी पच्चीस गोल्ड मेडल्स, पैंतीस रजत यानी पैंतीस सिल्वर और चालीस कांस्य सहित यानी चालीस ब्रॉन्ज मेडल्स के साथ साथ सौ पदकों के रिकॉर्ड के साथ समापन किया, जो अगले दिन लास्ट तक एक सौ सात हो गए। उन्नीस सौ बयासी के बाद से एशियाई खेलों में भारत का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा। Asian Games medals tally twenty twenty three आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पाटा ट्रेवल मार्च दो हज़ार तेईस। भारत के पर्यटन मंत्रालय ने नई दिल्ली शहर में अपने पहले और छियालीसवें पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन यानी पाटा ट्रैवल मार्ट दो हज़ार तेईस की मेजबानी की। इस प्रतिष्ठित कार्यक्रम का छियासठवां संस्करण नई दिल्ली के प्रगति मैदान के अंदर शानदार international exhibition cum convention centre में आयोजित किया जा रहा है। चार से छह अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक चलने वाला ये कार्यक्रम पर्यटन पेशेवरों और व्यावसायिक हितधारकों की एक वैश्विक सभा के रूप में काम करता है। इस साल के आयोजन में विभिन्न प्रकार की गतिविधियां शामिल हैं, जिनमें प्रतिष्ठित पाटा गोल्ड अवार्ड, पाटा यूथ सिंपोजियम और पाटा फोरम ऑन सस्टेनेबिलिटी शामिल है। राजस्थान, गुजरात, दिल्ली, कर्नाटक, तेलंगाना, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश के साथ साथ कई राज्य सरकारें, साथ ही हथकरघा विकास आयुक्त जैसे अन्य मंत्रालय इस आयोजन में सक्रिय रूप से भाग ले रही हैं। कास्ट सर्वे इन बिहार। हाल ही में बिहार राज्य सरकार ने कास्ट सर्वे दो हज़ार तेईस के निष्कर्ष जारी किए, जिसमें पता चला कि अदर बैकवर्ड क्लासेस यानी ओबीसीज और एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस यानी ईबीसीज मिलकर राज्य की कुल आबादी का तिरसठ प्रतिशत हिस्सा बनाते हैं। सर्वे को आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। The survey was carried out in two phases which each had its own criteria and objectives. So first, इस चरण के दौरान बिहार के सभी घरों की संख्या को गिना और दर्ज किया गया।
गणनाकारों और सत्रह प्रश्नों के एक, एक सेट दिया गया था जिनका उत्तर प्रतिवादी को अनिवार्य रूप से देना था। अब बात करें सेकंड फेज की, तो इस चरण के दौरान घरों में रहने वाले लोगों, उनकी जातियों, उपजातियों और सामाजिक आर्थिक स्थितियों पर डेटा एकत्र किया गया, यानी उसे इकट्ठा किया गया। हालांकि परिवार के मुखिया का आधार नंबर, जाति प्रमाण पत्र नंबर और राशन कार्ड नंबर भरना ऑप्शनल था। तो क्या पता चला इस सर्वे से? अत्यंत पिछड़ा वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग ओ बी सी और ई बी सी की कुल जनसंख्या तेरह करोड़ जनसंख्या का लगभग तिरसठ प्रतिशत है, जो इस राज्य का जिसे राज्य का सबसे बड़ा जाति समूह बनाती है। चौदह दशमलव दो छह प्रतिशत हिस्सेदारी के साथ यादव ओ बी सी समूह में प्रमुख जाति है। अनुसूचित जाति की आबादी उन्नीस दशमलव पैंसठ प्रतिशत आंकी गई है, जबकि जनवरेक अनारक्षित आबादी की संख्या जो है वो पंद्रह दशमलव बावन प्रतिशत है। सर्वेक्षण के नतीजे ओ बी सी कोटा को सत्ताईस प्रतिशत से ज्यादा बढ़ाने और ई बी सी के लिए कोटा के अंदर कोटा के लिए मांग को बढ़ा देंगे। अंतिम जाति जनगणना उन्नीस सौ इकतीस में आयोजित की गई थी और डेटा उस समय की ब्रिटिश सरकार द्वारा सार्वजनिक रूप से उपलब्ध कराया गया था। जाति जनगणना मंडल आयोग की रिपोर्ट और उसके बाद सरकार द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण नीतियों की कार्यान्वयन का आधार बन गई है। अब बात करेंगे पीपल इन न्यूज, यानी उन लोगों के बारे में जो इस हफ्ते सुर्खियों में बने रहे, न्यूज में बने रहे और क्यों सुर्खियों में बने रहे। Mohamed Muizzu, pro China leader Mohamed Muizzu wins Maldives presidential elections. Progressive Party of Maldives के चीन समर्थक उम्मीदवार मोहम्मद मुइज्जू ने मालदीव के राष्ट्रपति चुनाव में तिरपन प्रतिशत से ज्यादा वोट के साथ जीत हासिल की है। पहले दौर के मतदान में मुइज्जू लगभग छियालीस प्रतिशत वोटों के साथ आगे रहे, जबकि इब्राहिम सोलिह उनतालीस प्रतिशत वोटों के साथ पीछे रहे। मोहम्मद मुइज्जू मालदीव के एक राजनेता हैं जो सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस को पदभार ग्रहण करने वाले मालदीव के निर्वाचित राष्ट्रपति हैं। सोलिह पहली बार उन्नीस सौ चौरानवे में पीपुल्स मजलिस के लिए तीस साल की उम्र में अपने गृह क्षेत्र फादी पल्लू से सांसद चुने गए थे। उन्होंने मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी के गठन में अग्रणी भूमिका निभाई। Raghu Srinivasan, Lieutenant General Raghu Srinivasan assumed the role of the twenty-eighth Director General of the Border Road Organization. Key points: Srinivasan Khadakwasla में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी और देहरादून में भारतीय सैन्य अकादमी के पूर्व छात्र हैं, जहां उन्हें उन्नीस सौ सत्तासी में कोर ऑफ इंजीनियर्स में नियुक्त किया गया था। उनके शानदार सेवा रिकॉर्ड में ऑपरेशन विजय, ऑपरेशन रक्षक और ऑपरेशन पराक्रम जैसे प्रमुख सैन्य अभियानों में भागीदारी शामिल है। लेफ्टिनेंट जनरल श्रीनिवासन की विशेषज्ञता का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र भारत के भारत के सीमावर्ती क्षेत्रों, विशेष रूप से लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश और जम्मू और कश्मीर में सेवा करना है। इन चुनौतीपूर्ण इलाकों में उनके व्यापक अनुभव ने उन्हें क्षेत्रों की बुनियादी ढांचे की जरूरतों पर एक अद्वितीय दृष्टिकोण से सुसज्जित किया है। Tarun Sobti, Vice Admiral Tarun Sobti, A V S M, V S M, took over the Deputy Chief of the Naval Staff, marking a significant transition in the leadership of the Indian Navy. पैंतीस सालों से ज्यादा के विशिष्ट करियर के साथ वाइस एडमिरल तरुण सोबती अपनी नई भूमिका में प्रचुर अनुभव और विशेषज्ञता लेकर आए हैं।
वाइस एडमिरल तरुण सोबती को एक जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी को भारतीय नौसेना में नियुक्त किया गया था, जो एक ऐसी यात्रा पर निकले थे जो उन्हें समुद्री क्षेत्र में एक प्रतिष्ठित नेता बनने में मदद करेगी। उन्होंने नेविगेशन और डायरेक्शन में विशेषज्ञता हासिल की, जो नौसेना जो नौसेना संचालन का एक महत्वपूर्ण पहलू है। फ्लैग ऑफिसर के रूप में वाइस एडमिरल तरुण सोबती के कार्यकाल में I N S Nishank, I N S कोरा और I N S Kolkata सहित कई महत्वपूर्ण नौसैनिक संपत्तियों की कमान शामिल थी।
Ramaswamy N.
The General Insurance Corporation of India made a significant announcement regarding the appointment of its new chairman and managing director, Ramaswamy N. तो जानते हैं इनके बारे में। ये नियुक्ति एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस से प्रभावी भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के एक निर्णय का पालन करती है, जो मशहूर बीमा संस्थान में नेतृत्व में बदलाव का प्रतीक है। ये नियुक्ति एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस से प्रभावी भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के एक निर्णय का पालन करती है और प्रसिद्ध बीमा संस्थान में नेतृत्व में बदलाव का प्रतीक है। जी आई सी ने एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस को रामास्वामी एन का अपने नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में फिर से स्वागत किया। रामास्वामी एन की नियुक्ति मानक उत्तराधिकार योजना प्रक्रियाओं का पालन करती है, क्योंकि निवर्तमान सी एम डी देवेश श्रीवास्तव ने साठ साल की आयु तक पहुंचने से पहुंचने पर सितंबर दो हज़ार तेईस के अंत में अपना चार साल का कार्यकाल समाप्त किया है। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस में सीधी भर्ती अधिकारी के रूप में जी आई सी जी आई सी रे से अपना करियर शुरुआत की थी। जी आई सी रे में अपने कार्यकाल के दौरान रामास्वामी एन ने fire, engineering, miscellaneous, motor, liability, aviation, समुद्री और कृषि सहित गैर जीवन बीमा वर्गों को वर्गों के एक विविध पोर्टफोलियो का प्रबंधन किया है, उसका मैनेजमेंट किया है।
So friends, that's it for today. मिलते हैं नेक्स्ट वीक झलक में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या किसी भी तरह से हेल्पफुल लगा हो या यूजफुल लगा हो तो please like, comment and share it with your friends और family. Also, subscribe to our channel for more videos like this and don't forget to hit the bell icon for updates. Thank you.